So hello soselearners, आइए सॉल्व करते हैं question6। अब देखो question6 में क्या बोला गया है हमसे कि find the thirty first term. हमें क्या फाइंड करनी है? Thirty first term. Find thirty first term. Thirty first term हमें फाइंड आउट करनी है। कैसे फाइंड आउट करनी है? जब इसमें क्या दे रखा होगा, of an AP whose eleventh term दे रखी हो अड़तीस। जो 11th term है इसकी, 11th term है जो, वो क्या है, अड़तीस है। और इसने बोला है सवाल में कि और 16th term है 73 है। 16th term जो होगी वो क्या होगी, 73। तो इसके बिहाफ पर हमें सवाल पूरा करना है, ठीक है। किस तरीके से करेंगे देखिए, ये काफी आसान मेथड है, हम इसे, अ, that, uh, elimination method से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूरा का पूरा देखना, एग्जाम में जरूर आएगा, ठीक है। तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। देखो यहाँ पर क्या है, हमें ये जो दे रखी है ना 11th term क्या होगी 38 और 16th term है क्या है, अ, 73। देखो इसमें है ना, इसी से ही हमें ए निकालना है और डी निकालना है, ठीक है। फिर हमारी ये वाला भी आंसर निकल जाएगा। ए और डी कैसे निकालेंगे मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर हमें क्या करना है, 11th term ए इलेवन बराबर क्या हो सकता है हमारा, A plus N minus one into D, ये हो जाएगा। तो इक्वेशन बनाते हैं, देखो ध्यान से करना है इस सवाल को, सीख लो आराम से, वीडियो को पूरा देखना है एंड तक, सवाल, सवाल समझ में आएगा। तो देखो ए इलेवन, ए इलेवन बराबर क्या दे रखा है हमें 38, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा 38 इक्वल्स टू ए बराबर कुछ भी नहीं है प्लस एन बराबर क्या है 11 माइनस वन, ये, ये एन होता है ना, ए एन, ए एन की जगह पर क्या है 11 और डी का डी रखेंगे, 38 equals to A plus, uh, ten D हो जाएगा, ठीक है। टेन डी हो गया ना, माइनस करके मल्टीप्लाई हो जाएगा। इक्वेशन इसको हम कह देंगे 1, ठीक है। अब करते हैं हम ये वाला, इसी तरीके से करते हैं। देखो ये वाला मैंने करके दिखाया, 16 तो टर्म क्या होगी 73। तो फटाफट इसको मेरे को करके कमेंट बॉक्स में बताओ सॉल्व फटाफट क्या हो जाएगा। यहाँ पर ए सिक्सटीन बराबर हम कैसे करेंगे, A plus N minus one into D, ठीक है। ए सिक्सटीन कितना है 73 है, ए सिक्सटीन कितना है 73 equals to A plus N क्या है हमारे पास 16 माइनस वन इंटू डी। अब कैसे कर देंगे 73 equals to A plus fifteen D हो जाएगा मल्टीप्लाई होकर के, ठीक है। इक्वेशन नंबर 2। अब देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन्हें सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो 1 और 2 आ गई। एलिमिनेशन मेथड मैं आपको बहुत बार करवा चुका हूँ, कम से कम 15 सवाल मैंने एलिमिनेशन मेथड के करवाए हैं, तो इन्हें एलिमिनेट करना तो आपको आता ही होगा। फटाफट अब मेरे को आंसर बता दो जल्दी से क्या होगा, ए और डी क्या निकलेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं। देखो क्या करते हैं, from equation 1 and टू, ठीक है, वन और टू इक्वेशन में क्या हो जाएगा, देखो thirty eight equals to A plus ten D, और ये क्या हो जाएगा seventy three equals to A plus fifteen D, ठीक है, इस तरीके से। अब इसे सॉल्व करते हैं। सब्ट्रैक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पर माइनस लगाना पड़ेगा सब में, ये कैंसिल आउट हो गया हमारे पास। अब देखो इसको घटाओगे तो क्या आएगा, अब तिहत्तर में से अड़तीस घटाएंगे तो तिहत्तर में से अड़तीस घटा लो, सेवेंटी थ्री में से थर्टी एट जाएंगे तो कितना बचेगा, तेरह में से आठ गए पाँच और छः में से तीन गया तीन, तो पैंतीस बच गया यहाँ पर। तो माइनस का थर्टी फाइव ये आ गया, इज इक्वल टू ये क्या आ गया माइनस फाइव डी। अब तो माइनस से माइनस कैंसिल और पाँच सत्ते पैंतीस, तो डी बराबर हमारे पास क्या आ गया सात। तो देखो इस डी इक्वल्स टू सेवन को मैं पुट करता हूँ किसमें, इक्वेशन नंबर वन में पुट कर लेता हूँ। तो कैसे होगा यहाँ पर अड़तीस equals to A plus ten D, ठीक है। तो किस तरीके से होगा अब ये thirty eight equal to A plus ten into seven हो जाएगा। ए बराबर डी बराबर क्या दे रखा है हमें सेवन, ठीक है। तो thirty eight equals to A plus seventy हो जाएगा ये, और थर्टी एट में से माइनस सेवेंटी करेंगे हम तो क्या आ जाएगा हमारे पास इक्वल्स टू ए, यहाँ पर इसको माइनस करते हैं तो सत्तर में से अड़तीस जाएंगे, कितना बचेगा अड़तीस और दो चालीस हो गया और तीस मतलब बत्तीस हो गया, माइनस का thirty two. A equals to क्या हो गया हमारे पास माइनस का थर्टी टू। अब देखो ए और डी दोनों आ चुके हैं, अब आसानी से हम कौन सी थर्टी फर्स्ट टर्म को भी निकाल सकते हैं। तो four thirty first term, four thirty first term कैसे निकालेंगे हम इसको, लिखते हैं यहाँ पर देखो A thirty one equals to A plus N minus one into D, ठीक है। A thirty one equals to, देखो यहाँ पर ये दे रखा है ना थर्टी वन, तो थर्टी वन यहाँ पर लिख दो, आपकी ये टर्म निकल जाएगी। तो ए बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, क्या निकला है minus thirty two plus N बराबर हमारे पास क्या है थर्टी वन है ये रहा, ठीक है, और माइनस वन इंटू डी क्या है हमारे पास सेवन, ठीक है। तो थर्टी ए थर्टी वन क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस थर्टी टू प्लस, इसको माइनस करोगे क्या हो गया थर्टी इंटू सेवन, ठीक है। इस तरीके से ए थर्टी वन क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस थर्टी टू प्लस तीन सत्ते इक्कीस, दो सौ दस, दो सौ दस में से बत्तीस जाएंगे, बत्तीस जाएंगे तो कितना बचेगा A thirty one equals to दो सौ दस में से बत्तीस जाएंगे, चलो दो सौ दस में से बत्तीस को घटाते हैं, क्या बचेगा दस में से दो गया आठ और यहाँ पर दस में से तीन गया सात और ये एक, वन सेवेंटी एट क्या यहाँ पर है, तो one seventy eight is D option is the correct answer, बिल्कुल सही आंसर आया है।
138, ठीक है। तो 31वीं टर्म कौन सी होगी? 138। एकदम जब आंसर करेक्ट आता है एकदम ही तो कितनी खुशी सी होती है ना कि एकदम भाई आंसर एकदम सही आया हमारा, सारी मेहनत सफल हो गई, ठीक है। इस तरीके से होगा ये सवाल। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, थोड़ा सा लेंथ दिया, अगर खुद करोगे एक दो बार कर लो तो ज़्यादा देर नहीं लगी आपको इसमें। देखो ज़्यादा लंबी वीडियो भी नहीं है ये, ठीक है। तो इसको सॉल्व करना है आपको। और बाकी <coughs> SOSE की इंफॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। क्वेश्चन नंबर 6 हो चुका है, ठीक है। बाकी अगला क्वेश्चन हम करते हैं। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। ये वीडियो ये ज़रूरी नहीं है कि SOSE के लिए इम्पोर्टेंट है, बाकी ये टेंथ का भी कंसेप्ट है, है ना। आप टेंथ, टेंथ वाले बच्चों को भी शेयर कर सकते हैं बड़ी आसानी से, क्योंकि देखो एग्जाम आने वाले हैं टेंथ के भी और आसानी से सॉल्व भी हो सकता है ये, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब 101% करें ही करें। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।